हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। आज का व्लॉग्स मैंने सुबह साढ़े सात बजे शुरू किया है और उससे पहले मैंने मशीन में कपड़े धुलने के लिए डाल दिए थे। यहाँ पर मैं झाड़ू लेकर आई हूँ कि झाड़ू लगा देती हूँ, लेकिन फिर ध्यान में आया कि जो कपड़े मैंने धुलने के लिए डाले थे वो धुल चुके हैं, तो क्यों ना मैं पहले कपड़े ही धोकर सुखा देती हूँ, झाड़ू बाद में लगाऊंगी। तो मैं कपड़े धोने के लिए चली गई हूँ और यहाँ पर विशाल के पापा जी बैठे अपना कपिल का शो देख रहे हैं। और वैसे भी आजकल इनको अपना टाइम पास करना बहुत मुश्किल होता है, तो पूरा दिन टीवी देखकर ही अपना टाइम पास करते हैं। लेकिन हम लेडीज़ के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमारे पास करने के लिए बहुत सारे काम होते हैं, तो पता भी नहीं चलता है कि दिन कब ख़त्म हो गया है। और मैंने यहाँ पर अपने कपड़े धोकर सुखा दिए हैं। और फ्रेंड्स, कपड़े सुखाने के बाद मैंने अपनी झाड़ू फिर से उठा ली है। अब मैं पूरे घर में झाड़ू लगाऊंगी और फिर पोछा लगा दूंगी, क्योंकि कपड़े धुलने के बाद जो पानी बचा था वो मैंने भर के रखा हुआ है, उसी पानी से मैं पूरे घर में पोछा लगा दूंगी और बाथरूम भी साफ़ कर दूंगी। और फ्रेंड्स, ये जो सोफ़े आप देख रहे हैं ये मेरे बाहर लगे हुए थे, वहाँ से उठाकर मैंने इनको अंदर डाल दिया है और वहाँ पर मैंने चारपाई बिछा दी है, क्योंकि फ्रेंड्स गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो अंदर वाले दोनों रूम में बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, तो मैंने वहाँ पर चारपाई डाल दी हैं। तो हम सब इकट्ठे वहीं पर सो जाते हैं। रात को एक छत वाला पंखा चल जाता है और एक फराटा लगा लेते हैं, तो आराम से सो पाते हैं। और अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है और फिर जब ज़्यादा गर्मी हो जाती है तो हम वहीं पर कूलर लगा लेते हैं, तो हम सारे इकट्ठे ही सोते हैं गर्मियों में। सर्दी में तो कोई भी कहीं भी सो जाता है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं होती है, लेकिन गर्मी में दिक्कत होती है, इसलिए मैंने वहाँ पर चारपाई बिछा दी है। और ये जो कंबल आप देख रहे हैं सोफे पर, ये मैंने यहाँ पर इसलिए रखे हुए हैं क्योंकि अब एक एक दो दो करके मैं इनको धो के और फिर बेड में रख दूंगी, क्योंकि अब इनकी ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है, नेक्स्ट सर्दी आएगी तभी इनकी ज़रूरत पड़ेगी, तो इसलिए रखा है। इजी ख़त्म हो चुकी है तो मैं इजी मंगवाऊंगी मार्केट से और फिर मैं इनको धोऊंगी, तो इसीलिए यहाँ पर ये रखे हुए हैं। तो फ्रेंड्स, झाड़ू लगाने के बाद अब मैं आई हूँ बाहर और यहाँ बाहर का दो नज़ारा आप देख सकते हैं कि आपको पूरा बदला हुआ नज़र आएगा। यहाँ पर मैंने तीन चार पाई लाइन में लगा दी हैं, एक बेड है तो हम चारों यहीं पर सो जाते हैं। तो जहाँ पर कुर्सी रखी है वहाँ पर हम एक फराटा लगा लेते हैं, एक छत का पंखा चल जाता है तो ना गर्मी लगती है और ना ही मच्छर काटते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स आजकल मच्छर भी बहुत ज़्यादा हो गए हैं। और ये पर्दा तो मैंने आप सबको पहली बार ही हटाकर इधर का नज़ारा दिखाया है, क्योंकि फ्रेंड्स ये मकान बहुत बड़ा है, लेकिन इतना बड़ा होने के बावजूद भी इसमें बहुत प्रॉब्लम है, क्योंकि इसमें ना तो कोई अलमारी बनाई गई है और ना ही कोई स्टोर रूम है। तो घर का जो एक्स्ट्रा सामान होता है उसको हम कहाँ रखें, बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। इसीलिए मैं ये पर्दा लगा कर रखती थी और एक्स्ट्रा सामान को उधर रख देती थी। लेकिन अब गर्मी आ गई है तो फिर मैंने जो सारा सामान इधर की साइड था उसको उठा के दूसरे वाली दीवार के साथ साथ लगा दिया है। तो आधा पर्दा मैं लगा के रखूँगी, आधे को हटा दूँगी, तो फालतू का सामान मेरा उधर दीवार की साइड लगा रहेगा।
और इधर से ये पूरा खुला हो गया है तो गर्मी भी नहीं लगेगी। और जब ज़्यादा गर्मी बढ़ जाएगी तो फिर यहाँ पर कूलर भी लगाना आसान हो जाएगा। तो मैंने पूरे घर की सेटिंग चेंज कर दी है। और जब थोड़ा सा बदलाव करते हैं ना चीज़ों का, इधर से उठाकर उधर रखते हैं तो पता नहीं मुझे तो बहुत अच्छा लगता है और मुझे लगता है सबको ही लगता होगा घर की थोड़ी सी जब सेटिंग चेंज कर देते हैं ना तो मन को बहुत अच्छा फील होता है। तो मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है ये सब करने के बाद। तो मैं यहाँ झाड़ू लगा देती हूँ और फिर मैं बच्चों के कमरे में लगाऊँगी। तो फ्रेंड्स, बाहर की झाड़ू लगाने के बाद अब मैं आई हूँ बच्चों के रूम में और बच्चों के रूम में मैं हमेशा लास्ट में ही आती हूँ क्योंकि इस रूम की सफ़ाई करने में मुझे दो गुना टाइम लगता है। क्योंकि मेरे बच्चे भले ही बड़े हो गए हैं, लेकिन इनकी हरकतें वही छोटे बच्चों जैसी होती हैं कि पूरे कमरे में सामान को ऐसे फैला देंगे तो इस सब चीज़ों को मुझे सेट करने में टाइम लगता है। और मैं कई बार बच्चों को बोलती भी हूँ कि बेटा अब तुम बड़े हो गए हो, जहाँ से जिस चीज़ को उठाते हो वहीं पर रख दिया करो। बट बच्चे बोलने लग जाते हैं कि मम्मी कौन हुआ है बड़ा, हम तो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं, हम तो बड़े हुए ही नहीं हैं। और वैसे भी बच्चे माँ के आगे कभी भी बड़े नहीं होते हैं, वो हमेशा बच्चे ही रहते हैं, चाहे कितने भी बड़े क्यों ना हो जाए। और थोड़ी बहुत समझदारी बच्चों में शादी के बाद ही आती है, उससे पहले तो उनमें वही बचपना ही होता है। और हम भी अपने माँ बाप के लिए आज तक बड़े नहीं हुए हैं, बच्चे ही हैं। मेरी माँ भी मुझे छोटी मानती है, बड़ी नहीं मानती है। और फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ कोई रेसिपी शेयर नहीं करूँगी। झाड़ू लगाने के बाद मैं पोछा लगाऊँगी, नहाऊँगी, धोऊँगी, खाना वाना बना के बच्चों को खिला दूँगी, बर्तन वर्तन साफ़ कर दूँगी। और फिर मैं लगभग एक से डेढ़ बजे के आसपास आप सबको मिलूँगी, क्योंकि आज मैं खाने की रेसिपी नहीं शेयर करूँगी। आज मैं लगभग दिन भर का रूटीन आप सबके साथ शेयर करूँगी कि मैं दिन भर क्या-क्या करती रहती हूँ। तो मैं फटाफट ये सब काम कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये लगभग पौने दो बजे का टाइम है और मैं यहाँ पर बर्तन उठाकर स्टैंड में लगा रही हूँ, क्योंकि खाना खाने के बाद मैंने बर्तन साफ़ करके रख दिए थे। अब इनका पानी बिल्कुल अच्छे से निचड़ चुका है तो मैं इनको स्टैंड में लगा देती हूँ। और फिर उसके बाद मैंने फ्रिज से दूध निकाल कर भी बाहर रख दिया है, क्योंकि लगभग तीन सवा तीन बजे मैं बच्चों को दूध गर्म करके दूंगी और अपने लिए चाय बनाऊंगी, तो तब तक दूध का टेम्परेचर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो मैं कोई भी चीज़ ऐसे ही डायरेक्ट फ्रीज से निकाल कर उसको गर्म नहीं करती हूँ, उसे थोड़ी देर के लिए बाहर रखती हूँ। टेम्परेचर जब ठीक हो जाता है तभी गर्म करती हूँ। और यहाँ पर मैंने काले चने भी भिगो कर रखे हुए थे, तो फिर मैंने सोचा कि मैं इनको भी बॉईल करके रख देती हूँ, ये ठंडे हो जाएंगे। जब बच्चे खाने को मांगेंगे तब मैं प्याज और टमाटर काट के मिक्स करके बच्चों को खाने के लिए दे दूँगी। और फ्रेंड्स, मैं बच्चों को ये डेली देती हूँ, काले चने, सफ़ेद छोले या राजमा वगैरह बॉयल करके प्याज टमाटर काट कर ये बच्चों को डेली देती हूँ। तो यहाँ का काम मैंने ख़त्म कर लिया है, अब मैं तीन बजे मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये लगभग तीन बजे का टाइम है और मैं फिर से किचन में आई हूँ। तो यहाँ पर मैंने बच्चों के लिए दूध गर्म करके और उनके पास रख दिया है और अपने लिए चाय बनने के लिए रख दी है। और मैं यहाँ पर ये कुछ मीठा मैंने बनाया हुआ है, बच्चों को डाल के दे दूँगी और अपने लिए भी डाल लूँगी।
और ये मैंने क्या बनाया है इसकी रेसिपी तो खैर मैंने आपके साथ शेयर नहीं की हुई है, लेकिन मैं बता देती हूँ कि मैंने ये क्या बनाया है और कैसे बनाया है। जो नारियल होता है वो तीन नारियल मेरे पास रखे हुए थे, तो अचानक से कुछ मीठा खाने का मन हुआ था तो वो नारियल मैंने कद्दूकस कर लिए थे। कढ़ाई में मैंने घी गरम किया और उसमें जो कसे हुए नारियल थे वो डाल दिए थे और गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया था। कुछ काजू और बादाम को मैंने पीस के इसमें डाल दिया था। फिर मैंने थोड़ा सा आटा भून के वो उसमें डाल दिया था। स्वाद अनुसार मैंने इसमें मीठा डाला था और इन सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद ये सब मीठा हमारे लिए बना है। क्योंकि मेरे बच्चे जैसे तेल से चीज़ें बनती हैं ना, उनको खाना कम पसंद करते हैं, तो मैं शुद्ध घी की चीज़ें बनाती हूँ, चाहे थोड़ी क्यों ना बनाऊँ, लेकिन थोड़ा सा अच्छा ही बनाती हूँ। तो ये सब मैं बच्चों को खाने के लिए दे देती हूँ। और हमारी चाय भी बन चुकी है, तो हम दोनों बैठ के चाय पी लेते हैं। तो फ्रेंड्स, चाय पीने के बाद अब मैं बैठ गई हूँ नीटिंग करने के लिए और ये प्रोजेक्ट वही है जो मैं नीटिंग कोर्स पर बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखा रही हूँ। तो मैं लगभग पाँच बजे तक अब नीटिंग करूँगी और फिर उसके बाद उठकर जो मैंने काले चने बॉयल किए हुए हैं उसमें प्याज टमाटर काट के वो बच्चों को खाने के लिए दूँगी। तो मैं तब तक बुनाई कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, ये लगभग पाँच बजे का टाइम है और जो काले चने मैंने बॉईल किए थे उसको मैंने इस प्लास्टिक की कटोरी में निकाल दिया है ताकि जो एक्स्ट्रा पानी हो वो नीचे निकल जाएगा और काले चने थोड़े सूखे सूखे हो जाएँगे। तब तक मैं प्याज और टमाटर को बारीक बारीक काट लेती हूँ। और फ्रेंड्स, प्याज को मैंने पहले ही छील के और चार टुकड़ों में काट के पानी में डाल के छोड़ दिया था ताकि इसका तीखापन कम हो जाए। तो अब मैं इसको बिल्कुल बारीक बारीक काट लूँगी और एक हरी मिर्च भी इसमें काट दूँगी और इसमें चाट मसाला डाल दूँगी और ये काले चने इसमें डाल के इनको मिक्स कर दूँगी। फिर एक एक कटोरी दोनों बच्चों के लिए डाल के दे दूँगी, आधी सी कटोरी अपने लिए रखूँगी और बाकी के इसके पापा जी को खाने के लिए दे दूँगी। तो ये सब मैंने मिक्स कर लिया है और सबको मैंने खाने के लिए दे दिया है। तो फ्रेंड्स, ये लगभग जो है शाम साढ़े सात बजे का टाइम है और मैं यहाँ पर रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ और रात के खाने में मैं बनाऊँगी दाल रोटी। और वैसे भी फ्रेंड्स, मेरे घर में ज़्यादातर रात के टाइम दाल रोटी, दाल चावल, दलिया या खिचड़ी इसी तरह की चीज़ें बनती हैं। ज़्यादा हैवी खाना मेरे बच्चे पसंद नहीं करते हैं, तो मैं कभी दलिया बना देती हूँ, कभी खिचड़ी बना देती हूँ, किसी दिन दाल चावल बनाती हूँ तो किसी दिन दाल रोटी, इसी तरह से थोड़ा बदल बदल के मैं रात के टाइम बनाती हूँ। और दाल की रेसिपी भी मैं आपके साथ शेयर नहीं करूँगी क्योंकि मैं बिल्कुल ही सिंपल तरीके की दाल बनाऊँगी। और यहाँ पर मैं प्याज टमाटर को कट कर रही हूँ और दाल को मैंने पहले ही साफ़ करके धो के और उसको भिगो कर रख दिया था। और इससे पहले मैंने दूध को भी बॉयल करके और पंखे के नीचे रख दिया था ताकि मेरा दूध ठंडा हो जाए, क्योंकि गर्मी में दूध भी ठंडा होने में बहुत टाइम लगता है, तो इसलिए मैंने उसको पहले ही बॉयल कर लिया था। और फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसे मैंने इसमें हल्दी, मिर्च, मसाला सब कुछ डाल दिया था, लेकिन दाल में मैं नमक डालना भूल गई थी। जैसे ही मैंने ढक्कन लगा के हटी, मुझे तुरंत याद आया कि मैंने नमक तो डाला ही नहीं। फिर मैंने ढक्कन को खोल के फिर इसमें नमक डाला था।
क्योंकि होता है कभी कभी कि बहुत सारा काम का जब प्रेशर होता है तो हम कुछ चीज़ें भूल भी जाते हैं, लेकिन मुझे तुरंत याद आ गया था, तब तक इसमें हवा नहीं बनी थी, ढक्कन तुरंत खुल गया था तो मैंने दाल में नमक भी डाल दिया था। तो अब मेरी तब तक दाल बनेगी तो मैं आटा भी डाल लेती हूँ अपनी परात में और फिर मैं आटा लगाऊँगी, क्योंकि अब इसमें दो से तीन सीटी आएँगी दाल में, तब तक ये बन के तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स मेरी दाल बन चुकी है और दाल बनी तब तक मैंने आटा भी लगा लिया था और अब मैंने तवे को धोकर गर्म करने के लिए रख दिया है और अब मैं फटाफट रोटियां बनाऊंगी और सबको खाने के लिए दे दूंगी। और फ्रेंड्स तीन से चार रोटी मैं डेली कुत्तों के लिए भी निकालती हूँ, क्योंकि कुत्तों के लिए रोटी निकालना भी एक पुण्य का काम होता है। तो गाय की और कुत्ते की रोटी निकालना मैं कभी भी नहीं भूलती हूँ, ये मेरा डेली का काम है। तो कुत्तों के लिए रोटी भी बना दूंगी, तब तक इसके पापा जी खाना खा लेंगे। फिर वो खाना खाने के बाद गली में तीन से चार कुत्ते हैं, उनको रोटी डालने के लिए चले जाएंगे और फिर मैं खुद भी खाना खा लूँगी। और खाना खाने के बाद फिर मैं एक बार किचन को अच्छे से क्लीन कर दूँगी और जो मेरे झूठे बर्तन होंगे उनको भी मैं साफ़ कर दूंगी। और बर्तन साफ़ करने के बाद फिर मेरा दूध ठंडा हो चुका है तो उसको मैं लाकर जमा दूंगी जितने की मुझे दही जमानी है, और फिर बच्चों को और इसके पापा को और अपने लिए जो पीने के लिए डालना है उसको डाल दूंगी। और फिर अगर थोड़ा बहुत और गर्म होगा तो थोड़ी देर के लिए पंखे के नीचे रख दूंगी और फिर जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो फिर बचे हुए दूध को मैं फ्रीज में रखूँगी। और फिर जो दूध के झूठे बर्तन होंगे उनको भी मैं लास्ट में साफ़ करके रख दूँगी। तो मैं कभी भी किचन को गंदा या झूठे बर्तन छोड़कर नहीं सोती हूँ, क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता है कि झूठे बर्तन पड़े रहें और मैं सो जाऊँ। जब मैं बीमार होती हूँ ना तब भी, भी मैं कभी झूठे बर्तन छोड़कर नहीं सोती हूँ, चाहे मैं कितनी भी थक जाऊँ, किचन को साफ़ करके बर्तन साफ़ करके तभी मैं सोती हूँ। तो फ्रेंड्स हम सब लेडीज़ की एक जैसी लाइफ होती है, तो मैं आप सबके साथ यही शेयर करना चाहती थी कि जैसे कि आजकल लॉकडाउन हो गया है तो काफ़ी सारे लोग ये कहते हैं कि कैसे टाइम पास करें, हम बोर हो गए हैं घर में। तो आप मुझे कमेंट करके बताइए कि क्या आप बोर होती हैं घर में? मैं तो नहीं होती हूँ, क्योंकि मेरे पास करने के लिए काम इतना है कि मेरा काम ही ख़त्म नहीं होता, दिन ही ख़त्म हो जाता है। मुश्किल से पाँच से छः घंटे मुझे रात को सोने के लिए मिलते हैं। एक बार उठ जाओ बस, फिर रात तक काम ही ख़त्म नहीं होता। रात के दस ग्यारह बज जाते हैं, बारह बज जाते हैं, तब जाकर हमारा काम ख़त्म होता है। और जैसे अब मैंने ये खाना बना के सबको खिला दिया तो लगभग दो से ढाई घंटे तीन घंटे मैं नीटिंग करूँगी बैठ के। तो सोती तो मैं वही लगभग एक बजे डेढ़ बजे के आसपास ही हूँ, मैं इतनी जल्दी नहीं सोती क्योंकि फिर मैं बुनाई करने के लिए बैठ जाती हूँ। तो हम सब लेडीज़ की लाइफ लगभग एक जैसी होती है, यही मैंने आप सबके साथ शेयर की है। तो फ्रेंड्स आज के व्लॉग्स में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।